मर्याम दो आश्क दो बुड़ाओ बार अश्क दो आश्क दो आश्क दो अश्क reflecting कि ऑने धान... बड़ेदावाओ बांत! बड़ेदान जीवे मर्यम नावाइब रिसमल्लह रख्मान ररहीम हजारा की मेरे शेरो हजारा की मेरी शेर्नियो मेरे भाईों, बजर्गों, बेहनों, माओं, बेटियों, बेटों आप सब को हजारा और खैबर पफ़तून खा की बेटी मर्यम नवाज शरीफ की तरफ से अस्सलाम अलेकुम आपको हजारा से मुहबत करने वाले नवाज शरीफ की तरफ से भी अस्सलाम अलेकुम लवाज शरीक सहाब ने मुझे कहा कि तुम हजारा जा रही हो अबटाबाद जा रही हो मेरी तरफ से बहुत प्यार बना सलाम देना मैं स्टेज पर मुझूद खेबर पफटूनखा की बहुत मुतरम क्यादत का हजारा से आएवे तमाम कारकुनों का मुस्लिम लीग नून के शेरों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने इस जजबे के साथ इस मुहबत के साथ शफकत के साथ मुझे खुशाम देख कहा ये मुहबत मैं यहां से लेकर अपने दिल में वापस जाऊंगी बहुत महिरबानी बहुत शुक्रिया स्टेज पर बैठे वे काईदीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया मैं जब भी हजारा आती हूँ जब भी खैबर पखतुन खा में आती हूँ खैबर पखतुन खा के अवाम बहुत मुहबत से मेरा इस तकबाल करते हैं मैं बहुत बहुत शुक्र गुजारू यहां जो खवतीन बैठी हैं बड़ी तादाद में आई हैं बड़ी खुशी हुई आप सब को देखकर और ये तीन चोटी चोटी बच्ची हैं उन्होंने मेरे फ्लाइकार्ट उठाए हुए थे मेरी तस्वीर के मुझे आवादें दे रही थी मुझे कह रही थी I love you तो मैं उन तीनों बच्चीयों को कहना चाहती हूँ I love you too और एक मैं देख रही थी फूल लेकर लोग पीछे खड़े थे और बड़ी मुश्किल से यहां तक पहुंचे और इतने सारे फूलों से मेरा इस्तक्बाल किया मैं उन सब की भी बहुत बहुत शुकर गुजारू अमीर मकाम साहब ने कहा अभी लंडन आये हुए थे मिया साथ मिया साथ ने बड़ी महबत का इज़ार किया इन्होंने कुछ गिले शिक्वे भी किये तो मिया साथ ने कहा कि आपने प्रोग्राम बनाया है मर्यम नवास का तन्जीमी कन्वेंशन्स का तो आप मुझे अजाज़त दें खैबर पख्तून्खा में आपने जहां जहां भी तन्जीमी कन्वेंशन का आपने हमें दिया है प्रोग्राम तो मुझे अजाज़त दें कि हम बहुत बड़े बड़े मर्यम के जलसे करना चाहते हैं और इस बात का तो पूरा खेबर पख्तून्खा और पाकिस्तान गवार है कि जहां जहां खेबर पख्तून्खा में या नवाज शरीख सहाब का जलसा हुआ या मर्यम नवाज का जलसा हुआ इतने बड़े जलसे मैंने कभी किसी और सुबımızı में नहीं देखे तो अमीर मकाम साहब इस बात में तो कोई शक नहीं कि इन्शाला ताला जलसे होंगे भी और बहुत बड़े होंगे लेकिन नवाश शरीक साहब का ये हुकम था कि पहले आप पूरे पातिस्तान में जाएं और जाकर सबसे पहले तन्जीम के लोगों से और वरकर से मुलाकात करें उनकी बात सुनें क्योंके ये वरकर जो हैं ये तन्जीम के जो लोग हैं ये हमारा हरावल दस्ता हैं जो हमें इन्शाला ताला हमारे मिशन में काम्याब करन उसकी वज़ा ये कि आपसे मुलाकात के बाद मेरी खवतीन के विंग से भी मुलाकात है फिर कल मेरे तमाम MNAs, MPAs, Ticket Holders से जिली सुदूर से मुलाकात है सोशल मीडिया टीम्स के साथ मेरी मुलाकात है मैं वैसे खसूसी तोर पे सोशल मीडिया टीम जो KPK की है आलमगीर खान साथ की कियादत में, मिया आलमगीर साथ की कियादत में जिस तरह खेबर पख्तून खा की सोशल मीडिया टीम ने जो अपना किरदार अदा किया है नवाज शरीफ साथ की जिद्व जहिद में आपको दोनों आतों से से अलाम पेश करती हूँ और अब डिविजन वाइज में जा रही हूँ लेकिन उसके बार मेरा बहुत दिल है और इन्शाला ये होगा कि मैं खेबर पख्तून खा के तमाम इजला में खुद चल कर जाँगी इन्शाला ताला और अगर मेरा बस चले तो मैं ना सिर्फ ये कि खेबर पख्तून खा के तमाम इजला में चल के जाऊँ बलके इन्शाला मेरा ये भी दिल करता है यकीन जाने कि मैं खेबर पख्तून खा के अवाम से हर गली में जाऊँ हर महले में जाओ, हर घर में जाओ अबर अपना पधाम दो झाओ कींकि इस खैबर पखटुंखा को वसalten की द्रूवत नहीं है खैबर पखटुंखा को फान्ड की भी द्रूवत नहीं लाका शुकर है के हैं, खैबर पखटुंखा को को इस वक्त नवाज़ शरीव की जरूद है। खैबर पखिटून फा को इस वक्फद्वारा को इस वक्त के जजबे से सरशार मस्लीम लीव नून की जरूद है। और त 가자 कर्कुनों नवाज़ शरीव शरीव 270 पार्ब की पटी है। चीफ और्गनाईजर की, तो मैं यह समझती हुँ कि अब वो वक्त आगया है कि पहले नवाज शरीक साबने, इन्शालाह इन्शालाह अब वो वक्त आगया है, पहले तो मुस्लिम लीग नुन की बहुत बड़ी काम्याभी की दास्ता आने कि जब मुस्लिम लीग नुन इक्तदार मे आई पाकिस्तान की आज जतने भी आज काबल जिकर मनसूबे रहे जाए वो आटमी दमाका हो या वो मोटर वेज हो या वो हजारा मोटर वे हो या वो अस्पताल हो, स्कूल्ज हो, यूनिवरसिटीज हो, एक्सप्रेस वेज हो, बिजली के कार खाने हो मेट्रो बस हो, औरिंज लाइन हो, सी पेक हो, गवादर की बंदर गाओ तो हर मनसूबा उठा के देख लो, उस पे नवाद शरीफ का नाम लिखा है और खैबर पफटून खा के पास भी अगर दिखाने के लिए आज एक ही मनसूबा है, उसका नाम हजारा मोटर वे और वो उसको बनाने वाला कौन है अलहम्दलिल्ला नवाद शरीफ है तो मैं तो जब भी हजारा आती हूँ, जब भी खैबर पफटून खा आती हूँ तो मेरा तो बहुत दिल करता है कि मैं देखूं कि पिछले दस साल में इमरान खान की हकूमत ने यहां कौन सी नई सड़क बनाई है कौन सा नया स्कूल बनाया है कौन सा नया कॉलेज बनाया है कौन सा नया यूनिवरसिटी बनाई है कौन सा नया टेकनालोजी या आईटी सेंटर बनाया है मेरी आंखे तरस गई हैं लेकिन मुझे कभी कोई मनसूबा नजर नहीं आया बलके वो जो एक करोड नौकरियों का वादा किया था बैए एक करोड नौकरियां छोड़ो खैबर पफ़तून खा में मुझे एक हजार लोग ही दिखा दो जिनको नौकरियां मिली वो जो बिलियन ट्री सुनामी की हम सुन सुन के हमारे कान पक गए उन में तो शायद वो दरख्तों ने सुने माने टॉपियां पहन नहीं मुझे समझ नहीं कि वो दरख्त किदर गए उल्टा इनके लोग जो हैं खैबर पफ़तून खा में जंगनों के जंगल काट के बेच के था है ता तीम सौ डाम बनाओंगा पूरे पाकिस्तान को डाम फूल बनाके चलता मैं तो मैं अब ये खैबर पख्तून खा केसा दस साल में जो जो उनका हक उनको नहीं मिला जो ज्याती हुई है खैबर पख्टूंखा का भी हक है कि उसको पंजाब से ज्यादा तरक्की मिले जो कहता था कि मैं पिशावर को लहौर बना दूँगा उसने लहौर को भी पिशावर बना दिया तो मेरा तो बहुत दिल करता है कि खैबर पख्टूंखा भी नए हॉस्पिटल बने और मुस्लिम लीग नून की जरूरत है अभी आप मैं आई हूँ खेबर पखतुन खा ये पिशावर में अभी अभी धमाका हुआ है मुझे बड़ा में बड़ी तकलीफ है सेंकडों कीमती जाने गई लेकिन उसका कौन कसूरवार है उसका वो कसूरवार है जो दस साल खेबर खेबर पखतुन खा के उपर हकूमत करता रहा है फेलिकॉप्टर के लिए आप खेबर पखतुन खा के वसाईल बेदर्दी से इस्तमाल करते रहें खेबर पखतुन खा में वजीर-अला हाउसर गवनर हाउस को आपने अड़्डा बनाया हुआ था जहां बैट कर आप खेब करें उनको कोई स्ट्रेंट दे वो आज इस तरह शहीद हुए जिस तरह नहते लोग शहीद होते हैं खैबर पख्तून खा की पुलीस यहां पर खड़ी है खवातीन भी हैं मर्द भी हैं पुलीस के हैलकार मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूं आपने बड़ी आज यहां पर भी दी मेरी हिफाज़त पे मामूर है मैं आप सब का बहुत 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 दिल से शुक्रिया दा करती हूं लेकिन क्या खैबर पख्तून खा की जो लॉइ इंफॉस्मेंट एजन्सीज हैं वो क्या फाल्तू के आईवे लोग हैं कि उनका जो इतना उनको बजट मिला देश हैं इन्होंने एक मनसूबा बनाया वो भी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की नकल में बी आर्टी जिसके बारे में बड़ा मशूर जुम्ला है कि चलती का में जलती ज्यादा है और शहबाज शरीफ जिसके ओपर ये लजाम लगाते हैं उसने उसी कीमत पर 128 अरब में चार मेट्रो बस बना दी जिसमें इसने एक बशावर की मेट्रो बस नहीं बना सका और इसी लिए क्योंके ये चोरियां की हुई थी इसलिए खैबर पख्तून खा में दस साल एकतसाब के हर अधारे को ताला लगा रहा क्योंके उस वकत अभी आते हैं घरी चोरी के उपर भ भरते रहें जेले भरने का दावा करने वाले दस साल अपनी जेबे भरते रहें इसलिए खैबर पख्तून खा में एकतसाब के हर अधारे को ताला लग गया क्योंके पता ता चोरियां की हुई है पकड़े जाएंगे और खैबर पख्तून खा के जो फंड्स थे जो आपकी पर खर्च होने थे आपकी तामीर पर खर्च होने थे वो जमान पाक की तामीर पर खर्च होते रहें उसको बुलिट प्रूफ करने में खर्च होते रहें जो आपकी हिफाज़त पर पैसा खर्च होना था वो इमरान खान की हिफाज़त पर खर्च होता रहा यह कहां का इंसा और आज जब आप से सवाल पूछा जाता है तो आप कहते हैं मैं जवाब नहीं दूँगा जवाब तो देना पड़ेगा और मौजना करना है तो 2022 से 2023 का मौजना नहीं होगा हजारा वालो मौजना होगा तो शहबाश शरीफ के पंजाब के 10 साल और इमराम खान के हैबर पख्त जाएगा कि इस मुल्क की इस सूबे की बर्बादी का जिम्मेदार इमरान खान है मुझे बड़ी तकलीफ होती है मैं इस शक्स का नाम भी लेना नहीं चाहती बिल्कुल नहीं लेना चाहिए लेकिन लोगों को बताना चाहिए कि तुम्हारी तबाही का जिम्मेदार कौन है लोगों को ये पता होना चाहिए कि आज जो रोज टी वी पर बैड का खताभ करता अप्ने दौरे अखोमत में चार साल और खैबर पर पक्तूंखा में दस साल ये क्या जल्म करता थ Missouri लोगों के साथ बात में जैसे पहले का कि बात फंड की नहीं है फंड की कमी नहीं है खैबर पक्तूंखा को कमी किस बात की है कमी लीडर्शिप की है कमी उस लीडर्शिप की है जिसके दिल में असास है अवाम का कमी उस लीडर्शिप की है जिसके दिल में दर्द है अवाम का जो बारा बजे दफ्तर पहुंचे और चार बजे बनी गाला जाके गाइब हो जाए उसको अवाम से क्या सरुका है जो रोज सुबा उचके कहे कि मुझे तो टीवी से पता चला है कि मिंगाई हो गई है बात सिर्फ नियत की है बात सिर्फ खिद्मत की नियत की है ना इनकी नियत साफ है और ना इनका दामन साफ है शामेमूत कुरेशी साहब कल टीवी पर फर्मा रहे थे कि नवाश शरीफ के साथ ज्यात्ती हुई नवाश शरीफ को गेर आईनी तरीके से निकाला गया एतराफِ जुम करने का बहुत-बहुत शुक्रिया लेकिन ये भी बता दें कि नवाश शरीफ को निकालने वाला कौन है नवाश शरीफ को जिननों ने निकाला उनके साथ तो उनका गरो का सरगना तो आपकी जमात का सरबरा है उसका नाम इमरान खान जिस गरो के साथ मिलके इसने नवाज शरीफ को निकालने की वारदाद की उस गरो का सरगना इमरान खान है आज आओ ना कौम को बताओ सिर्फ इतराफ जुन काफी नहीं है आज अपने लिए सजा भी तजवीज करो के कौम का नमाइंदा नवाज शरीफ जिसको कौम ने वोट दे कर 2013 में बेजा उसको क्यूँ एकामे पर निकाला जरा कौम को जवाब दो और कौन कौन इस साज़िश में शामिल था जिसका सरगना इमरान खान था कौम को बताओ और बताना पड़ेगा और अल्वाज शरीफ इस वक्त लंडन में बैठें उनके मखालिफीन बोल रहें के नवाज शरीफ के साथ ज्याती हुई नवाज शरीफ को अल्वाज शरीफ को अल्वाज इस दुनिया में सुर्खरू कर रहे है उसके मुखालिफीन गवाही दे रहे है उसके खिलाफ जजड बॉल उठे, उसके खिलाफ उसके बत्तरीन मुखालिफ बॉल उठे, उसके खिलाफ मीडिया बॉल उठा के हमें सिखाया जाता था, पढ़ाया जाता था, कि नवाज शरीफ में इल्जाम लगाओ सब बोल रहे हैं और इंशालला ताला जो रह गए वो भी बोलेंगे कि नवाज शरीफ के साथ हमने जियात्ती की सब बोलेंगे इंशालला ताला और जियात्ती नवाज शरीफ के साथ नहीं हुए हजारा के बेनो भायो जियात्ती इस मुलक के साथ हुई नवाज शरीफ तो से गया दिल पे उसने अपने सारे जखम जो है वो वार जो इनों ने किये थे उसने सीने पे से लिये नवाज शरीफ सेग या उसने बर्दाश कर ली नुकसान किसका हुआ? जाती नुकसान नवाज शरीफ का हुआ? खानदानी नुकसान भी हुआ लेकिन अभी तक जो है वो कौम और पाकिस्तान इसकी जियाद्टियों को भुगत रहें और फिर उस कौम का क्या कसूर है जिसके उपर ये जेनी मरीज लाके मसल्ट कर दिया जिसमें चार साल इस तरह गुजारे जिसको अवाम के आज इसको मेंगाई याद आ रही है तो भाई मेंगाई तुमारी अपनी दी हुई है ये आएमेफ का मौइदा जिसको आज कौम भुगत रही है ये वाली हकूमत भुगत रही है शहबाज शरीफ भुगत रहे है वो तुमारा अपना किया हुआ है आज तुम किसमें गाई का रोना रो रहे हो ये तुमारी देन है नवाज शरीफ के चार साल में पाकिस्तान यू जा रहा था, इमरान खान के चार साल में पाकिस्तान यू जा रहा था और कहते हैं ना कि वो एक मिसाल है कि बंदर ने पूरे जंगल में आग लगा दी तो शेर को बुलाएगे आओ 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 आके आग बजाओ अब शेर एक जगा भी आग बजा रहा है एक जगा बजाने के बाद दूसरी जगा जा रहा है वहाँ पर भी आग बजा रहा है तो हर कोई उसको यह कह रहे है कि यहां भी आग लगी हुए, यहां भी आग लगी हुए, यहां भी आग लगी हुए, यह क्यों नहीं बजा रहे हुए, तो भाई, आग बजाने वाले से तो पूछ रहे हुए, आग लगाने वाले से भी तो पूछो के तुमने क्यों आग लगा दी इस पूरे मुलक के अंदर? एक एक आएम एफ का मौइदा नवाज शरीफ ने भी 2013 से लेकर 2016 में बुगता था चार साल आटे की कीमत 35 रुपे रही चीनी की कीमत 50 से 55 रुपे रही घी की कीमत 140 रुपे रही कीमतیں नहीं बड़ी सबजीयां 10-10 रुपे किलो मिलती थी तो पिर किसको तकलीफ हुई तो ये जियाती नवाज शरीफ के साथ कम हुई है इस कौम के गरीब आवाम के साथ ज्यादा हुई उस वक्त तकलीफ थी जब 2 रुपे और 5 रुपे की रोटी मिल रही थी आज 15 रुपे की रोटी है किसकी वज़ा से और आएमेफ के हवाले मुल्क करके चला गया जाते जाते उसका मौाइदा फाड़ गया और खुद जाकर बनी गाला और जमान पाप के बंकर में बैठके 25 रुपे की रोटी और फिर कहते हैं मैं कल सुन रही थी कहते हैं मुझे जो एजनसी हैं वो मारना चाहती हैं कतल करना चाहती हैं ये वोई शक्स है जो इक्तदार से निकलते निकलते कहते हैं मेरे खिलाव आलमी साज़श हुई आलमी साज़श फिर अमरीका तक आ गई अमरीका से साज़िश होते होते डानल लू तक आ गई डानल लू से होते होते नवाज शरीफ से होते शवाज शरीफ से होते आज मौसिन अक्वी साथ तक आ गई और फिर उसी अमरीका से माफिया हाथ जोड़ के मांगने लगा के गलती हो गई है मेरे मूँ से मरीका का नाम निकल गया अभी दो दिन पहले तक कह रहा था मुझे आसिज़दारी साब ने मारने के साज़श की है अब कह रहा है कि मुझे एजनसीज ने मारने की साज़श की है तो मैं यह पूछना चाहती हूँ कि आप अपने आपको इतना इंपॉर्टन्ट क्यूं समझते हैं कि सारी दुनिया आपी के खलाफ साज़िश कर रही है और पिर ऐसे जेनी मरीज देखें बात सुने बात सिर्फ ना इस मुल्क में इस हालात में जो आज हम खड़े हैं ना मुल्क को मुश्किलात का सामना इसकी वज़ा सिर्फ इनकी नालाइकी और नाएहली और बेहसी नहीं हैं इसकी सबसे बड़ी वज़ा ये है कि एक जेनी मरीज के हाथों 22 कौम का 22 करोड का मुल्क पकड़ा दिया एक जेनी मरीज के हाथ फिर उसने यही करना था जो किया और ये तो आज माजी का हिस्सा बन गया ना माजी का किस्सा बन गया किस्सा परीना बन गया तारीख के कूड़े दान में चला जाएगा इन्शाला लेकिन मुल्क को भुरानों में फसा गया उस पे भी आ जाते हैं और देखो इन्हों ने कहा कि मैं नहीं कहती वो लवज मैं इस्तमान नी करती मगर आज चार माँ से अल्ला ताला इनको सेथ दे मैं इनके लिए कोई बद्वा नी करती लेकिन चार महीने से ये प्लास्टर टांग पे लगाया हुआ है और कोई अदालत बुलाती है अदालत बुलाती है तो टांग पर प्लास्टर है लेकिन जल्सा करने ये पिंडी चला जाता है तब तांग का प्लास्टर कुछ नहीं कहता अदालत बुलाती है तो टांग पर प्लास्टर है उसकी वज़ा ये है तुम्हें प्लास्टर नहीं रोकता तुमने जो जराइम किये हुए तुम्हें वो रोकते हैं अदालत में जाने से तुमने जो जुर्म किये हुए तुम्हे वो रोकते हैं अदालत में जाने से भाई अगर सीना अगर दामन साफ हो हाथ साफ हो और अगर तुमने कुछ नहीं किया टिरियन वाइड केस में तुम कसूरवार नहीं हो घड़ी चोरी तुमने नहीं की तोशाखाना में वारदा तुमने नहीं की फॉरिन फंडिंग में वारदा तुमने नहीं की तो तुम वील्चेर पे बैठ कर भी नवाज शरीव की तरह बेटी का हाथ पकड़ के अदालत में पेश होते बात ये है कि तुमें इल्म है तुमें इल्म है कि तुमने चोरी की है तुमने जराइन की है इसलिए जब अदालत बलाती है तो अपना प्लास्टर दिखा देते हो तुमें इल्म है कि तुमने चोरी की है आज आज तुम लोग देखना में आपको गवा बना के कह रही हूँ इसको कोई साज़िश के लिए इसलामाबाद बुलाए हकूमत गिराने के लिए इसलामाबाद बुलाए इसको इक्तदार के लिए इसलामाबाद बुलाए तो ये दोरा दोरा जाएगा इसलामाबाद लेकिन जब अदालत बुलाती है अब आपके सहूलतकार नहीं है जो आपको बचाएंगे और फिर कहते हैं कि कारकुन पहले गिरिफ्तार हूँ भाई कारकुन क्यूं गिरिफ्तार हूँ जेबे तुम ने वरिये कारकुनों ने नहीं भरी पहले तो फरागोगी साहिबा को गिरिफ्तार कराएं जो सब कुछ लूट मार करके आपकी फ्रंट परसन थी वो दोड़ गई दुबई उसको आपने चार्टर जहाज में दुबई फरार कराएं गिरिफ्तारी का अगाज वहां से करें हीरों की पांच-पांच करात की अंगूठिया आपकी बेगम साहिबा ने ली हुई है रिश्वत आपकी बेगम साहिबा ने ली हुई है पहले गिरिफ्तारी वहां होनी चाहिए फिर कारकुनों की बारी आनी चाहिए जमीने आपने ली हुई हैं जमीनों के बदले फाइलों पर दस्तखत आपने किये हुए हैं रिश्वत लेकर फाइलों पर दस्तखत आपने किये हुए हैं कारकुनों क्यों कहते हो जेल काटे खुद आप उधर जमान पाक के बंकर में छुपके बैठे होगा आगे ख़वातीन को खड़ा किया हुआ है कि भई मुझे कोई गुरिफतार करने आए तो मुझे बचा ले ना उधर आप कहते हो कि जेल भरो जेबे तुमने भरी है जेलें अवाम भरें क्यों भरें भई जिसने चोरी किये जवाब भी वो दे नवाज शरीफ साब ने तो चोरी नहीं की ना उनको तो एकामे पर निकाला 200 पेशियां नवाज शरीफ साब ने भुग दी हफ़ते में 5-6 दफ़ा उनको अदालत बुलाती थी मेरा हाथ पकड़ के जाते थे थे ना अपनी वाइफ को छोड़के मरती हुई बीवी को छोड़के इतसाब के आगे इंतकाम के आगे पेश होने आगे तुम भी वीलचेर पे बैठो और जाओ जवाब दो ये सहूलत सिर्फ तुम्हें क्यों हासल है बात ये है कि इमरान खान और इसके हवारियों को दिवार पे लिखा हुआ अपना इंजाम साफ नज़र आ रहे क्योंके जराइम से हाथ रंगे हुए इसलिए चीखना रोना पीटना जो आप सुन रहे हैं ना वो नविशता है दिवार साफ नज़र आ रहे है और मैं खेबर पफटूनखा के अवाम से ये कहना चाहती हूँ कि आपको अगर मसाइल से कोई निकाल सकता है आपके मुल्क में कोई तरकी ला सकता है तो वो नवार शरीप है और ये मैं अल्ला ताला को गवा बना कर कहती हूँ पाकिस्तान को अगर कोई मुश्किलात के भमर से निकाल सकता है तो वो कोई और जमात नहीं है कोई और जमात नहीं है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है अल्ला ताला के फजल से जिसमें किया है हर बार किया है और इंशाल्ला ताला करके दिखाएंगे जब आपका घर तूटता है न कोई किसी का घर तोड़ देता है चार साल लगाकर और वो घर जमीन पे आ जाता है तो पहले उस घर की मुरम्मत होती है फिर तामीर होती है तो आप सब इस चीज़ के गवार है न तसली रखना भरोसा रखना कि इंशालला ताला आपके घर की मुरम्मत भी होरह है और उसके बाद उसका उसको सजाएंगी भी उसको समारेंगी भी यह मुल्क हमारा है यहां मेरी نسلों ने रहना है यहां आपके बच्चों ने रहना है तो मैं खेबर पफ़तून खा के अमाम को ये कहना चाहती हूँ कि बहुत आजमा लिया आपने आजमाए हुआ को अब अपनी तरक्की की खातर, अपनी भलाई की खातर, अपनी बेतरी की खातर, अपनी आने वाली नसलों की खातर मुस्लिम लीग नून को बोट दो, और काम याप बनाों ताके मुस्लिम लीग नून, आपके हर हर डिस्ट्रिक के अंदर आपको नए अस्पताल भी दे, आपको नए स्कूल भी बी दे, आपको नए यूनिवर्सिटी आपको नए सड़कें भी दे, आपको जॉब की opportunities भी मिले अच्छा सूबा हजारा बड़ा अच्छा मैं देखो मेरा दिल करता है कि सूबा हजारा बने ये बहुत बड़ी आवाज है अवाम की में लेकिन आप ये जानते होना कि सूबा हजारा के लिए आपको टू-थर्ड मिजॉरिटी की जरूरत है तो टू थर्ड मजॉरिटी दो आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मैं आपके हक के लिए खड़ी हूंगी और सुबा हजारा में इन्शालला मिलके बनाएंगे और मेरा आज के कारकुनों से जो मेरे सामने बैठे हैं जो मुझे टीवी पे देख रहे हैं मेरा सबसे ये गुजारिश है कि मुस्लिम लीग नून का पेगाम लेकर गली गली महले महले पहुंचें खैबर पख्तून खा के अंदर सोशल मीडिया टीम बहुत अच्छी है अपने आपको और फिलाएं नौजवानों को मेरा दिल चाहता है कि मुस्लिम लीग नून में खावतीन और जोरो शोर से आएं में गेर मामूली एकदामाद की जरूरत है मुझे इसास है इस बात का लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि हर डिस्ट्रिक के अंदर मुस्लिम लीग नून जीते खैबर पख्तून खा में उसके लिए मुझे अल्ला ताला के बाद आप सब की मदद और सपोर्ट की जरूरत है लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि जिस तरह मुस्लिम लीग नून ने अपने तीन अदवार के अंदर परफॉर्मंस के जंडे गाड़े इसी तरह तन्जीमी लिहास से भी मुस्लिम लीग नून को आइंदा कभी कोई नहरा सके इंशाल् detrimental इनी लाइन पर मनजब करेंगे अल्ला ताला आप सब का हामी और नासर हो मेरे साथ मिलके नारा लगाना यै पिर जाना ए नवास शरीव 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 खैबर पुँण खार енशाहर और पाकिस्तान का नारा जिन्दाबाद का ऐसा लगना चाहिए कि आपका बाद के दरो दिवार और पहाड गूंज उठे वादियां गूंज उठे पाकिस्तान बहुत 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 शुक्रिया और पाकिस्तान कुछ हाल पाकिस्तान कुछ हाल